हेलो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RupShree ladies tailor में। तो चलिए हम आज आपको सिंपल तरीके से शर्ट की कटिंग और स्टिचिंग करना सिखाएँगे। तो देखिए हमने ये इंची टेप, सुई धागा, स्केल, मार्कर, कैंची और ये पेपर लिया है। तो इसी तरह से आप भी ले लीजिए। तो सबसे पहले हम एक पेपर को अलग कर देते हैं। उसके बाद देखिए हम एक पेपर, ये फुल पेपर लिए हैं और इस तरह से आपको भी लेना है। और सबसे पहले हम शर्ट के पीछे का भाग कटिंग करेंगे। तो इस तरह से आपको फोल्ड करना है। जितना भी आपको चौड़ाई चाहिए उस हिसाब से आप निशान लगा लीजिए। तो देखिए हम इस तरह से सीधा करके आपको ये हम छः इंच पे एक निशान लगा रहे हैं और हाफ इंच बढ़ा के ले रहे हैं इस तरह से। और इसके बाद आपको मैं इसकी लंबाई मैं ले रही हूँ तेरह इंच, तो मैं तेरह इंच पे एक निशान लगा रही हूँ। गले की चौड़ाई हम ढाई इंच रख रहे हैं, देखिए इस तरह से। और शोल्डर पूरा हम साढ़े पाँच इंच पे रख रहे हैं, तो हम साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा रहे हैं। इसके बाद हम शोल्डर की गहराई हम ले रहे हैं पाँच इंच पे। इस तरह से आपको सीधी लाइन खींचना है इस तरह से। इसके बाद हम हल्का सा राउंड देंगे इधर बगल साइड में, देखिए इस तरह से आपको हल्का सा राउंड देना है। फिर हम शोल्डर के साइड भी हल्का सा राउंड देंगे, देखिए इस तरह से। इसके बाद हम इधर से एक इंच पे इस तरह से तिरछा निशान लगाएंगे और हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। जैसा हमने निशान लगाया सेम उसी पे हमको कटिंग करना है। तो देखिए इस तरह से। तो देखिए हमारा बैक पार्ट कट के रेडी है। तो चलिए हम आगे का भाग कटिंग करते हैं। तो इस तरह से हम एक पेपर लिए हैं और इसे फोल्ड कर दिए हैं। इसके बाद हमें बंद साइड की तरफ से डेढ़ इंच पे निशान लगाना है। देखिए इस तरह से आप डेढ़ डेढ़ इंच पे निशान लगा लीजिए। देखिए इस तरह से सीधा निशान लगाना है आपको। इसके बाद आपको पीछे का भाग उसी पे इस तरह से निशान पे सेम रख के पूरा उसी तरह से आपको पूरा पीछे के भाग जैसा है उसी तरह से आपको निशान लगाना है पूरा। तो देखिए हम इस तरह से पूरा निशान लगा रहे हैं।
इसके बाद आपको गले का माप लेना है तो हम ढाई इंच इधर भी जहाँ से हमने निशान लगाया उधर से हमको ढाई इंच मापना है। तो देखिए इस तरह से हम ढाई इंच पे एक बॉक्स बना लेते हैं। इस तरह हल्का गुलाई दे देंगे गले पे। तो चलिए अब हम इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से, इस तरह से हमको कटिंग करना है। देखिए अब गले की साइड हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है, जहाँ पे हमने निशान लगाया था उसके बाद कटिंग करना है। देखिए इस तरह से फिर हम इसके दोनों भाग को अलग कर लेते हैं। देखिए हमने आगे के साइड का भी कट कर लिया है। तो चलिए अब हम इसकी stiching शुरू करते हैं। तो देखिए पहले आगे के भाग को हम हल्का सा कट कर देंगे। इसके बाद हम बैक पार्ट लेंगे और उस पर इस तरह से उल्टी साइड से हमको रखना है आगे का भाग और इसके शोल्डर को पहले हम सिल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से आपको सिलना है। सेम इसी तरह से आपको दूसरी साइड का भी शोल्डर सिलना है। इस तरह से आपको दूसरी साइड का भी शोल्डर सिल लेना है। देखिए हमने इधर का भी सिल लिया। इसके बाद आपको एक पट्टी कट करनी है, जिधर से हम कच करेंगे बटन लगाने के लिए, उधर ही हम आपको एक पट्टी जॉइन करना है। तो इस तरह से एक पेपर पे आप पट्टी कट कर लीजिए और उसके बाद आपको इस पे अटैच करना है। तो देखिए इस तरह से रखना है आपको, उल्टी साइड से रखना है आपको पट्टी को और इस पे आपको सिलना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। तो देखिए हमने पट्टी सिल लिया है। इसके बाद आपको इस तरह से आगे की साइड में फोल्ड करके सिलना है। देखिए इस तरह से आपको सिलना है। तो चलिए हम दूसरी साइड का जहाँ पे हमने निशान लगाया है उधर कोई पट्टी नहीं लगाना है, बस इस तरह से फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करके इस पर सिलाई करना है। तो इस तरह से आप डबल फोल्ड करके सिल लीजिए।
देखिए हमने इधर का डबल फोल्ड करके सिल लिया है। अब हम ये साइड आ जाते हैं। इधर भी हमने सिलाई करना है तो इधर हमको ऊपर की साइड फोल्ड करके सिलना है। तो देखिए इस तरह से तो हमने दोनों साइड का सिल लिया है। तो चलिए अब हम इसका कॉलर सिलते हैं। तो कॉलर के लिए पहले हमें कॉलर को मापना होगा, जितना होगा हमें उतना उसके हिसाब से ही कॉलर कटिंग करना है। तो देखिए इस तरह से हम माप ले रहे हैं। देखिए इस लगभग साढ़े ग्यारह इंच तक आया है। तो चलिए हम इसकी कॉलर कटिंग कर लेते हैं। कॉलर कटिंग करने के लिए आपको चार फोल्ड में पेपर लेना है और उस पर इस तरह से कॉलर हमने जितना मापा था उसका इस तरह डबल फोल्ड करके इंची टेप रखना है आपको और सेम उसी पे निशान लगाना है इस तरह और इधर से दो इंच पे आपको निशान लगाना है और इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है आपको। उसके बाद इधर से आपको तिरछे में एक निशान लगाना है और यहाँ से हल्का राउंड शेप देना है आपको कॉलर पे इस तरह से। इसके बाद हमें इसी तरह से कटिंग करना है। देखिए इस तरह से जिधर राउंड दिया उधर भी हमको कट कर लेना है। तो देखिए हमने कट कर लिया है कॉलर, इसी पे आपको सिलना है। तो चलिए हम यहाँ से सिलाई शुरू करते हैं। यहाँ से ही आपको सिलना है। इस तरह से हमें पूरा कॉलर सिलना है। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। इसे हम इस तरह से पलटी करेंगे। तो पेपर है, इसमें सही से पलटी नहीं हो रहा है। आप कपड़े पे करोगे तो बहुत अच्छा फिनिशिंग के साथ होता है। तो देखिए इस तरह से फिर हमको बीच में कट का निशान लगाना है। उसके बाद हमें शर्ट पे ज़्यादा कपड़ा नहीं गले पे काटना है, बस जितना हमने सिलाई किया था उतना ही छाटना है। तो इस तरह छाटने के बाद आपको बीच में इधर भी एक कट का निशान लगाना है। यहीं से हमको शोल्डर कॉलर अटैच करना है। तो देखिए इस तरह से आपको रखना है सीधे साइड से शर्ट को और उसके ऊपर आपको इस तरह कॉलर बीच से ही सिलाई शुरू करना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं।
तो देखिए हमने दोनों साइड से सिल लिया है। आपको जिधर हुक बटन लगाना है उधर से हल्का सा हाफ़ इंच छोड़ के ही कॉलर सिलना है। इसके बाद आपको एक पट्टी कट करना है इस तरह से और कॉलर के ऊपर ही इस तरह से आपको पट्टी को भी सिलना है। देखिए इस तरह से आपको पूरे पट्टी पे सिलना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। इसके बाद आपको इस तरह से इसे अंदर की साइड फोल्ड करना है पट्टी को और इसके बाद फिर से आपको इस तरह डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से सिल लेना है पूरा। इस तरह से आपको पूरा सिलना है। तो देखिए हमने पूरा सिल लिया है। इसके बाद आपको इस तरह से सीधे साइड से रखना है। इसके बाद बाहें की कटिंग करनी है। तो देखिए इस तरह से आप चार फोल्ड में पेपर ले लीजिए और ये देखिए हम बाहें हमको इस तरह से निशान लगाना है। हम छः इंच पे निशान लगाए हैं, चौड़ाई और लंबाई हम बाहें की चार इंच पे रख रहे हैं। तो इस तरह से आप भी निशान लगा लीजिए। बाहें की कटिंग करने के बाद आपको इस तरह से दोनों बाहें को अलग करना है और नीचे से हमें फोल्ड, डबल फोल्ड करते हुए सिलाई करना है। तो चलिए हम सिल लेते हैं। तो देखिए हमने दोनों बाहें को सिल लिया है। तो चलिए हम शर्ट पे अटैच करते हैं। इस तरह से आपको शर्ट को सीधा रखना है और उसके ऊपर बीच से हमको बाहें जॉइन करना है। तो बीच से ही हम सिलाई शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरह से बीच से सिलाई शुरू करना है। तो देखिए हमने बाहें सिल लिया है। इसके बाद जो एक्स्ट्रा पेपर बचा उसे हम कट कर दिए। इसी तरह से हमने दोनों बाहें सिल लिया है। तो चलिए अब हम इसे बगल से सिल लेते हैं। तो देखिए इसकी फिटिंग की साइड हम सिल रहे हैं। इसी तरह से आपको भी सिलना है। इसी तरह से हम सेम दोनों साइड सिलेंगे।
तो देखिए हमने दोनों साइड सिल लिए है। चलिए अब हम इसे सीधा करके दिखाते हैं आपको। पेपर है तो फटने का डर रहता है तो धीरे धीरे आप सीधा करिए। तो देखिए सीधा करने के बाद इसका लुक इस तरह से आया है। तो अगर कहीं आपको नहीं समझ में आया होगा तो कमेंट करिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.